पुनहना में आरेफ कमांडो की टीम द्वरा पैदल मार्च निकाला गया बता दे कि छेतर में साथी इलाके के वरिश्ट नागरिक समासे भी और गड़माने वियक्तियों से मिलकर पूर में हुई घटनाओं दंगे वा अन्य गत्विधियों के बारे में विश्तार से जानकार हांसिल की गई ताकि भविश्य में होने वाली कानुन इवम विवस्ता की जूटियों की आसंकाओं में आसानी ते तैनाथ होकर इस्तिती पर नियंतरन कर सकें तता इस्तानिये पुलिस्वा आमजन के बीच अच्छा समन्वे पना रहे कुनाना और विचोर थाने के अंतरग आने वाले गाउं में पैदल मार्च निकाल कर लोगों को सांती अमन भाई चेरे बनाए रखने का संदेश दिया गया इस्तोरान रैपिड एक्षन फोर्स के जवानों ने पुलिस्वा आमजन के साथ मिलकर ब्रक्षा रुपान कारेकरम का पर्यावरंट सरक्षन के बारे मे लोगों को जागरू किया है बटालियन कमांडेंट राकेश कुमार ने कहा है कि प्रकरती के बिना हमारा कोई अस्तित नहीं है हवा पानी भोचन धूप इत्यादी सब कुछ हमें प्रकरती से ही मिलता है बावजुद इसके हम प्रकरती के साथ खिलवार करने में लगे हुए हैं अपनी लालच के लिए हम हरे भरे पेड़ों को काट कर प्रकरती को नुक्षान पहुचाते हैं जबकी पेड़ हमें आक्सिजन देने के साथ साथ फल्फूल छाया बरसात लाने में सहयोग होते हैं पेडरों की लगातार हो रही कटाई का नुक्षान हमें ही भूगतना पड़ेगा जलवाई में परिवतन इसकी इसरुआत है लगातार परदुसरन इस तर बढ़ता जा रहा है हमें जरत है कि ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाएं इसी कड़ी में आज DSP असो कुमार के नतरतों में साजन किस्तानों पर ब्रक्ष लगा कर अभियान की इसरुआत की गई है लोगों से आवान किया गया है कि हमें समय समय पर पेड़ लगा कर उनकी बड़ा होने तक सेवा करनी चाहिए ग्लोबल वर्मिंग के इस समय में सबी लोगों को अपनी जीवन में कम से कम एक पेड़ लगा कर उसके बड़े होने तक उसकी देखवाल करने का इस मौकें पर विचोर थाना पिरवारी, मल खान सिंग, कमांडेंट, सुनिल कुमार, इत्यादी, पुलिस फोर्स के जवान मवजूद रहे। पर पार पारे में जानकारी होनी चाहिए है। आज अबरा विक्षोर और पुनाना काता और यह कंप्रीट होने जा रहा है कि अधकल हमारा फिर फिर पुलिस दाइन मून में होगा अब कैसा महौल अच्छे तेका जिए महौल शांती पून चल रहा है लोगों से बाचित हो रही है लोगों को संजय भी जा रहा है जद भाव इसरस बिछोर थाना शित्र के लोगों से बाचीत करने के लिए आजकल के हरात के मुताबिक इस्तिति का जायजा लेने के लिए उनका अगर कहीं कोई डिस्पूर्टिक मैटल या अभी भी कोई खामिया लग रही है तो उस मिशे के संबन में लोगों से बाचीत करके लोगों का कोई सरल उपाए निकालने के लिए आज यहां बिछोर थानक्षित्र के लोगों से बाचीत करने का प्रोग्राम था और उस प्रोग्राम के मताब एक इलाके के लोगों को बुलाकर उनके साथ सरल समबाद किया गया उनसे पिछले कुछ समय से चल रहा तनाव की विशे में बाचीत की तो फुल मिलाके सभी इलाके के लोगों ने सांती बनाए रखने का आश्वाशन दिया है और फिलाल सांती बनी भी हुई है उस जगडे में जो भी कोई लोग दोसी पाए गए थे उनके खलाब कारवाई की जा रही है काफे लोगों कोरिस्ट किया गया है और जो अभी बचे हुए हैं उनको भी ढून कर उनके खलाब कारवाई जा रही है इलाके में सांती बनी हुई है और आगे भी सांती को इसी प्रकार से लोगों के सहे उसे बना कर रख गए गए मेरा नाम महादेग है गराम डूडोली मादेग जी अपने बिच्छोर थाने में हमको बुलाए गया हमारे C.R.P.F.R.A.F. के लिप्री कमांडेंट थे और पुन्हाना से अपने D.S.P.S.O. कुमार जी और हमारा थाने बिच्छोर थाने में सेच्छो है बल्खान सिंग जी त उन्होंने हमको बुलाया कि जो अपना च्छेत रहा है इस थाने में करीवन 26 गाम लगते हैं 26 गामों के सभी मौजूज आना आदमी को बुलाया कुछ सर्पंच भी थे कुछ मौजूज आना आदमी थे उनको बुलाकर उन्होंने कहा कि अपने एरिया में आप कैसा माहूल है इस्वांती है या मतलब कुछ सरारती तक है वो सरारत कर रहे हैं तो उन लोगोंने विस्वास दिया सभी मौजूज लोगोंने कि अब हमारे यहां प्लाल जितना भी बिछोर थाने में लिए लगता है उसमें स्वांती है